नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसानों को प्रतिवर्ष मिलेगा दस हजार रुपये। नए कृषि कानूनों को लेकर दिल्ली में किसानों के आंदोलन से जूझ रही बीजेपी सरकार ने बंगाल के किसानों के लिए अपने संकल्प पत्र में बड़े वायदे किए हैं। बता दें, किसानों के फसल के सही दाम से लेकर किसानों के लिए बीमा और उनके बच्चों की बेहतर शिक्षा तक की बातें संकल्प पत्र में कही गई है। संकल्प पत्र में कहा गया है कि किसानों को वित्तीय सहायता पहुंचाने के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ राज्य के किसानों को दिया जाएगा। इसके तहत राज्य के पचहत्तर लाख किसानों को प्रतिवर्ष दस हजार रुपये दिए जाएंगे। बता दें, पहली कैबिनेट की बैठक में यह प्रस्ताव पारित किया जाएगा। इसके साथ ही पहली कैबिनेट की बैठक में राज्य के पचहत्तर लाख किसानों को अठारह हजार रुपये दिए जाएंगे। मौसम विभाग ने अगले छः दिन मौसम पूर्वानुमान किया है। इसके तहत 22 और 23 मार्च 2021 को मौसम शुष्क और आसमान साफ रहने की बात कही है। वहीं 24 मार्च को राज्य के मध्य यानी रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ तथा दक्षिणी भाग पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां एवं सिमडेगा में आंशिक बादल छाए रहेंगे। वहीं मेघ गर्जन के साथ कहीं कहीं हल्की बारिश की भी संभावना है। इसके बाद 25 मार्च से लेकर 27 मार्च 2021 तक झारखंड में मौसम शुष्क और आसमान साफ रहेगा। कृषि कानून पर झारखंड विधानसभा में चर्चा असंवैधानिक, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने नए कृषि कानून पर विधानसभा में सोमवार को प्रस्तावित वाद विवाद को असंवैधानिक बताया है। बता दें, रविवार को भाजपा प्रदेश कार्यालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में उन्होंने स्पष्ट कहा कि कृषि बिल अब कानून बन गया है। लोकसभा व राज्यसभा से पास कृषि कानून पर बहस का कोई औचित्य नहीं है। उन्होंने कहा कि भाजपा के विधायक सोमवार को विधानसभा में इस विषय पर अपना विरोध दर्ज कराएंगे। कृषि कानून पर चर्चा कराएगी हेमंत सरकार। बजट सत्र के दौरान सोमवार को विधानसभा में सरकार केंद्रीय कृषि कानून पर चर्चा कराने का प्रस्ताव विधायकों को दे चुकी है। बता दें, इस मुद्दे पर चर्चा हो या न हो, हंगामे के पूरे असर अभी से दिखने लगे हैं। भाजपा नेता बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में राज्य सरकार की इस कोशिश को गलत परिपाटी की संज्ञा दी गई है। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस इसे सही करार देते हुए सदन के अंदर और बाहर भी तैयारियों में जुटी हुई है। इस मसले पर केंद्र को कटघरे में खड़ा करने की पूरी कोशिश होगी। बता दें, झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता भी सदन में भाजपा से लोहा लेते दिखेंगे। मानव शास्त्र का ज्ञाता न बने hemant Soren, आदिवासी हिंदू हैं, हिंदू रहेंगे। आदिवासियों के धर्म व संस्कृति को लेकर नसीहतों का दौर थम नहीं रहा है। बता दें, इस प्रकरण पर बाबूलाल मरांडी को विधानसभा में मानव शास्त्र का पाठ पढ़ाने वाले मुख्यमंत्री hemant Soren को अब बाबूलाल ने अध्ययन करने की नसीहत दी है। बता दें, रविवार को मीडिया से बातचीत में बाबूलाल ने कहा कि मुख्यमंत्री ने कहा था कि आदिवासी हिंदू नहीं है। शायद मुख्यमंत्री को पता नहीं इस देश के बारे में। मुख्यमंत्री एक छोटी सी पार्टी के लीडर हैं, छोटे से हिस्से में रहते हैं। देश के अंदर 600 से 700 जातियां हैं जो अनुसूचित जनजाति की सूची में सूचीबद्ध हैं।
प्राइवेट स्कूल में हो रही फीस माफ। प्राइवेट स्कूलों में पढ़ रहे लाखों छात्र छात्राओं के अभिभावकों को जल्द ही बड़ी राहत मिल सकती है। बता दें, स्कूल फीस को लेकर मचे चौतरफा बवाल के बीच सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जिन छात्रों का स्कूल फीस पेंडिंग है, स्कूल उसका न तो नाम काट सकते हैं, न ही परीक्षा में बैठने से रोक सकते हैं। बता दें, प्राइवेट स्कूलों में फीस को लेकर सुप्रीम कोर्ट का यह आदेश राजस्थान से जुड़े एक केस में आया है, जिसे अब हरियाणा और पंजाब में भी लागू कर दिया गया है। संभव है कि इस आदेश को झारखंड में भी लागू कर दिया जाएगा। वैक्सीन की दूसरी डोज के बाद भी डॉक्टर गीता हुई पॉजिटिव। Ranchi शहर के हृदय रोग विशेषज्ञ रिम्स के कार्डियोलॉजी विभाग के एचओडी डॉक्टर हेमंत नारायण राय भी कोरोना संक्रमित हो गए हैं। वहीं उनकी पत्नी डॉक्टर गीता भी पॉजिटिव हो गई है, जबकि डॉक्टर गीता कोविड टीके को दोनों डोज ले चुकी है। बता दें, 18 फरवरी को उन्होंने सदर अस्पताल में टीके की दूसरी डोज ली थी। हालांकि डॉक्टर गीता को फिलहाल कोरोना के कोई लक्षण नहीं है। झारखंड में एक लाख तैंतालीस हजार लोगों ने पहला और सैंतीस सौ इकहत्तर ने लिया दूसरा टीका। राज्य भर में रविवार को एक लाख तैंतालीस हजार पाँच सौ पचहत्तर लोगों ने पहला टीका लिया है, जबकि दूसरा टीका लेने वालों की संख्या महज सैंतीस सौ इकहत्तर रही। बता दें, पहला डोज लेने वाले एक लाख तैंतालीस हजार पाँच सौ पचहत्तर में एक लाख चालीस हजार एक सौ बहत्तर बुजुर्ग व बीमार थे। वहीं एक लाख चालीस हजार एक सौ बहत्तर में एक लाख चौदह हजार पाँच सौ चौंतीस बुजुर्ग एवं बीमारों की संख्या पच्चीस हजार छः सौ अड़तीस थी, जबकि पहला डोज लेने वाले स्वास्थ्यकर्मी व फ्रंटलाइन वर्करों की संख्या महज चौंतीस सौ तीन थी। बता दें, राज्य में अब तक आठ लाख छियासी हजार उनतीस लोगों को पहला टीका दिया जा चुका है, जिसमें स्वास्थ्यकर्मी व फ्रंटलाइन वर्करों की संख्या तीन लाख नवासी हजार आठ सौ पचपन है। पलामू बाघ अभयारण्य के 300 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में नहीं होगा मानव हस्तक्षेप। पलामू बाघ अभयारण्य के 300 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में मानव हस्तक्षेप नहीं होगा। बता दें, इसे बाघों के लिए अक्षुण्ण बनाया जाएगा ताकि दूर चले गए नहीं दिख रहे बाघ फिर से पीटीआर के कोर एरिया में लौट आएं। उनके लिए भोजन का आधार और बेहतर बनाया जाएगा। बता दें, केंद्र सरकार के बाद अब राज्य सरकार ने भी पीटीआर के कोर एरिया के दो गांवों कुजरुम और लाटू में बसे 210 परिवारों को उनकी मर्जी से मॉडल रूप में पुनर्स्थापित करने की योजना को मंजूरी दे दी है। झारखंड में तिरासी नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो Ranchi से 48, पूर्वी सिंहभूम 14, धनबाद 10, बोकारो 3, हजारीबाग 3, कोडरमा 2, गोड्डा 1, साहिबगंज 1, दुमका से 1 मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार छियानवे है, वहीं एक्टिव केस की संख्या सात सौ छप्पन है। भारत में सैंतालीस हज़ार नौ केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख साठ हज़ार तीन है, वहीं एक्टिव केस तीन लाख इकतीस हज़ार छः सौ इकहत्तर है।
खूंटी में पीएलएफआई उग्रवादी के साथ मुठभेड़। खूंटी पुलिस और पीएलएफआई उग्रवादी के बीच रविवार की सुबह मुरहू थाना क्षेत्र के लोवाडी हेठगोवा सड़क पर सेलदा स्कूल के पास सुबह के छह बजे मुठभेड़ हुई। बता दें दोनों ओर से लगभग 50 से 60 गोलियां चली। इस दौरान एक उग्रवादी बांदू हास्ता पूर्ति पकड़ा गया है। बांदू अड़की थाना क्षेत्र के मुर्गीडीह गांव का रहने वाला है। बता दें मुठभेड़ के बाद पुलिस ने उसके पास से एक देसी कट्टा, सत्रह जिंदा कारतूस, पंद्रह खोखे, चार बाइक, पीएलएफआई का पर्चा और लेटर हैंड बरामद किया है। पारा शिक्षक संविदा व मानदेय पर कार्यरत कर्मियों की समाधान करे सरकार। गोमियो विधायक लंबोदर महतो ने पारा शिक्षकों सहित अन्य अनुबंध, संविदा और मानदेय पर कार्यरत कर्मियों की समस्या के समाधान को लेकर राज्य सरकार से आवश्यक पहल की अपील की है। सेवा स्थायीकरण और वेतनमान की मांग को लेकर राज्य भर के विभिन्न जिलों से आए पारा शिक्षकों ने 15 से 19 मार्च तक Ranchi में विधानसभा के निकट साई मैदान में चरणबद्ध तरीके से धरना प्रदर्शन कर अपनी आवाज़ सरकार तक पहुंचाने की मांग की, लेकिन इस दौरान सरकार का कोई प्रतिनिधि उनसे मिलने तक नहीं गया। उन्होंने पारा शिक्षकों की मांगों का समर्थन करते हुए सरकार से तत्काल हस्तक्षेप का आग्रह किया है। देवघर जिला अंतर्गत देवीपुर में एम्स परिसर के लिए ट्रांसफर जमीन के अधीन 10 एकड़ जमीन को भूमाफिया गलत तरीके से घेर रहे हैं। बता दें यह अत्यंत गंभीर मामला है। इस मामले पर संज्ञान लेते हुए देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने संबंधित अंचलाधिकारी को सख्त निर्देश दिया कि हस्तांतरित भूमि को सुरक्षित करते हुए घेराबंदी कराए और मामले की जांच कर कई कार्रवाई करे। बता दें रविवार को देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री आवासीय कार्यालय में देवघर एम्स की समीक्षा बैठक में शामिल हुए। बैठक में उन्होंने एम्स के नए सत्र में आने वाले विद्यार्थियों के आवासन की व्यवस्था, एम्स परिसर के लिए यातायात की सुविधा, बुढ़ाई जलाशय में एम्स को जोड़ने की योजना और सुरक्षा व्यवस्था के साथ विभिन्न बिंदुओं पर विस्तृत चर्चा भी की।